नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे B.Com 1st semester वालों के लिए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। और इसमें क्या हो जाएगा, व्यवसायिक संगठन जिसे कहते हैं, ठीक है। इसमें हम क्या देखने वाले हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं। आज हम देखेंगे पार्ट नंबर सेकंड, ठीक है। पार्ट नंबर क्या देखने वाले हैं, सेकंड। पार्ट नंबर फर्स्ट मैंने आपको करा रखा है। अगर आपने दोनों की दोनों पार्ट देख लिए तो आप hundred percent scope, hundred percent score अपने एग्जाम में कर जाओगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों के लिए और तो बढ़ते हैं पार्ट नंबर सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा हो जाता है, ठीक है। बिल्कुल, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है। 41 तक हमने देख लिए थे, ठीक है। अब हम देखेंगे 41 से आगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 दे रखा है अपना, जन्म लेते ही कोई बालक किस व्यवसाय का सदस्य बन जाता है? पहले रखा है साझेदारी, कंपनी, संयुक्त हिंदू परिवार, संयुक्त साहस। तो कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। जन्म लेते ही कोई बालक किस व्यवसाय का सदस्य बन जाता है? तो संयुक्त हिंदू परिवार का बन जाता है। आगे देखा है निम्न में से कौन सा पंजीयन आवश्यक नहीं है? तो कौन सा पंजीयन आवश्यक नहीं है आपको बताना है। संयुक्त पूंजी कंपनी के लिए, एकीकृत व्यापार के लिए, सहकारी समिति के लिए, या फिर संयुक्त हिंदू परिवार सब, आ, व्यवसाय के लिए। देखो निम्न में से किसका पंजीयन आवश्यक नहीं होता? तो वह होता है संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय के लिए पंजीकरण करना आवश्यक नहीं होता है। नेक्स्ट दे रखा है तुम्हारा संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय में कर्ता के अतिरिक्त से सभी सदस्यों का सभी सदस्यों का कैसा होता है? यहां पर कुछ कैंसल मुझे लग रहा है। सभी सदस्यों का दायित्व कैसा होता है, ठीक है, सभी सदस्यों का दायित्व कैसा होता है, वही तो कह रहा हूं, कुछ यहां पर अधूरा लग रहा है मुझे। यहां देखा है संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय में कर्ता के अतिरिक्त से सभी सदस्यों का दायित्व कैसा होता है? सीमित, असीमित, परिवार के सदस्यों की संख्या के अनुरूप, या फिर लाभ विभाजन अनुपात में। तो कह रहा है संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय में कर्ता के अतिरिक्त शेष सभी सदस्यों का जो दायित्व होता है वो कैसा होता है? लाभ विभाजन अनुपात में होता है। कैसा? लाभ विभाजन अनुपात में होता है। आगे रखा है कौन से व्यवसाय में कोई भी शहरी, कोई भी सॉरी, कोई भी बाहरी पक्षकार सदस्य नहीं बन सकता। ऐसा कौन सा व्यापार है, व्यवसाय है जिसमें बाहरी पक्षकार सदस्य नहीं बन सकता? संयुक्त पूंजी कंपनी, संयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाय, सहकारी समिति या फिर साझेदारी। तो क्या हो जाएगा? बा हो जाएगा। संयुक्त हिंदू परिवार में कोई भी बाहरी सदस्य पक्षकार नहीं बन सकता। आगे दे रखा है जब किसी समिति पर दो या दो से अधिक व्यक्तियों का स्वामित्व होता है तो यह स्थिति कहलाती है। क्या कहलाती है? साझेदारी, सहअस्तित्व, सहस्वामित्व, संयुक्त साहस, एकल स्वामित्व। तो इसे क्या कहेंगे? जब किसी संपत्ति पर दो या दो से अधिक व्यक्तियों का स्वामित्व होता है तो उसे क्या कहते हैं? सह स्वामित्व कहते हैं। क्या कहेंगे भाई? सह स्वामित्व कहेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहां क्वेश्चन आपके जो बनेंगे वो बनेंगे किससे?
संयंत्र स्थानीयकरण से। किससे? संयंत्र स्थानीयकरण से क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वेबर का औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांत आधारित है, किस पर आधारित है आपको बताना है। परंपरागत प्रणाली पर, वैज्ञानिक प्रणाली पर, आगमन प्रणाली पर या फिर निगमन प्रणाली पर। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो ये हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा भाई? आ, बिल्कुल सही, ये हो जाएगा राइट आंसर नंबर द, निगमन प्रणाली पर हो जाएगा। किस पर? निगमन प्रणाली पर हो जाएगा। वेबर का औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांत किस पर है? निगमन प्रणाली पर हो जाएगा। ठीक है, निगमन ऐसा याद करेंगे। यहां देखा है वेबर, बाबर जानते हो ना, वेबर को कर लो बाबर, है ना, बाबर, बाबर को तो सभी लोग जानते हैं, है ना, शहंशाह, बादशाह। यहां देखा है निगमन प्रणाली मतलब निगमन नहीं गमन, बाबर जो है वो बादशाह है भाई, गमन क्यों करेगा, वो क्यों चलेगा, बादशाह है वो तो, है ना, बादशाह कभी पैदल नहीं चलते। निगमन मतलब वो गमन नहीं करते हैं, चलते नहीं है, है ना, इस प्रकार से कह सकते हैं। कौन चलाता है भाई, रथ पर जाते हैं ना वो, तो इस प्रकार से याद रहना, निगमन, वह लोग गमन नहीं करते हैं, तो निगमन प्रणाली से संबंधित हो जाएगा। आगे रखा है वेबर, वेबर ने औद्योगिक स्थानीयकरण के कारकों को कितने भागों में बांटा है। तो इसने स्थानीयकरण में कारकों को कितने भागों में बांटा है वो आपको यहाँ पर बताना है। दो, तीन, चार, पांच, तो इसका राइट आंसर होगा दो। वेबर ने औद्योगिक स्थानीयकरण के कारकों को दो भागों में बांटा है। आगे रखा है सार्जेंट फ्लोरेंस का औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांत आधारित है, किस पर है? सार्जेंट फ्लोरेंस का औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांत आधारित है निगमन प्रणाली पर, आगमन प्रणाली पर, परंपरागत प्रणाली पर, इनमें से कोई नहीं। तो ये किसमें है? आगमन प्रणाली पर है। ठीक है, किसमें? आगमन प्रणाली पर हो जाता है। हमने देखा वेबर का निगमन, बाबर जो होता है गमन नहीं करता है, पैदल नहीं चलता, रथ पर चलता है, इस प्रकार से याद कर लिया हमने। अब यहां पर हो जाएगा देखो सार्जेंट फ्लोरेंस, फ्लोरेंस में क्या है? फ्लो मतलब बहाव, किसी की ओर बहाव होना, है ना, मतलब बहाव मतलब कह रहा है आगमन, आगमन मतलब तो गमन माने क्या होगा? आगमन मतलब कोई चीज आ रहा है, गमन करते हुए कोई आ रहा है। ठीक है, गमन करते हुए क्या कर रहा है? कोई आ रहा है। तो यहां पर फ्लो कैसे आ रहा है? फ्लो में आ रहा है, फ्लो में चलता हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रहेगा कि सार्जेंट फ्लोरेंस का औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांत किसने दिया था? आगमन प्रणाली है। ठीक है, कौन सी प्रणाली है? आगमन पर आधारित है। आगे बढ़ते हैं, मेरठ में चीनी उद्योग का स्थानीयकरण का प्रमुख कारण है, क्या है? सस्ता श्रम, कच्चा माल, सस्ता वित्त या फिर बाजार की निकटता। तो राइट आंसर क्या होगा? तो यहां पर हो जाएगा कच्चा माल, क्योंकि कच्चा माल ज्यादा है तो चीनी मिल ज्यादा चलेंगे। तो लिखा है मेरठ में चीनी उद्योग के स्थानीयकरण का प्रमुख कारण है, क्या है? कच्चा माल, क्योंकि वहां पर गन्ना जो है पैदावार होती है तो वहां पर ज्यादा मिलता है कच्चा माल। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है अलीगढ़ में ताला उद्योग के स्थानीयकरण का प्राथमिक कारण क्या है? कच्चा माल, सस्ता वित्त, या देखा है कुशल एवं सस्ता श्रम, सरकार की नीति। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा?
देखो अलीगढ़ की बात करेगा तो अलीगढ़ में ताला उद्योग के स्थानीयकरण का प्राथमिक कारण क्या है? अलीगढ़ में भाई वो तो है नहीं, लोहा तो निकलता नहीं इतना, है ना, लोहा तो लोहा तो है नहीं अलीगढ़ में। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सरकार की नीतियां हैं, क्या है, सरकार की नीतियां हैं जो उसे सफल बना रही हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीयकरण का प्राथमिक कारण क्या है? सस्ता श्रम, सस्ता वित्त, आर्द्र जलवायु या फिर सरकार की नीति। तो जो बात कर रहा है सूती वस्त्र, सूती वस्त्र क्या होते हैं भाई? नमी इलाका में इनका स्थानीयकरण किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, मुंबई एक नमी इलाका है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। आर्द्र जलवायु के कारण मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीयकरण का प्राथमिक कारण है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है संयंत्र अभिन्यास। आप किस पे देखेंगे? संयंत्र अभिन्यास रिलेटेड क्वेश्चनों को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। देखा है पहला, संयंत्र से आशय है, संयंत्र से आशय है क्या, पहली बात तो ये बताइएगा। देखा है निर्माण कार्य में लगे व्यक्तियों का समूह, कार्य कार्यशाला, औद्योगिक संयंत्र। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, ये सभी हो जाएंगे। संयंत्र के अंतर्गत क्या आएंगे? निर्माण कार्य में लगे व्यक्तियों का समूह आएगा संयंत्र के अंतर्गत। बात करते हैं कार्यशाला भी आ जाएगी और औद्योगिक संयंत्र भी आ जाएंगे। ये सारे के सारे किसमें आएंगे? संयंत्र के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि वो काम कर रहे हैं। आगे देखते हैं, संयंत्र अभिन्यास का उद्देश्य है। संयंत्र अभिन्यास का उद्देश्य क्या है? औसत लागत पर न्यूनतम उत्पाद, न्यूनतम लागत पर औसत उत्पाद, न्यूनतम लागत पर अधिकतम उत्पाद, अधिकतम लागत पर न्यूनतम उत्पाद। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? न्यूनतम लागत पर अधिकतम उत्पाद सब चाहते हैं, है ना। तो संयंत्र अभिन्यास का भी उद्देश्य क्या होगा? न्यूनतम लागत पर अधिक उत्पाद हम करें। आगे बढ़ते हैं, देखा है संयंत्र अभिन्यास का प्रभावी प्रभावित करता है। संयंत्र अभिन्यास को प्रभावित कौन करता है, ये आपसे पूछ रखा है। संयंत्र की स्थिति, देखा है तुम्हारा विपणीय घटना, याद रखा है तुम्हारे औसत उत्पादक लागत, याद रखा है विज्ञापन में बचत। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसको देखिएगा ध्यान से। तो यहां पर क्या हो जाएगा, देखो संयंत्र अभिन्यास को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा होता है, प्रभावित कौन करता है संयंत्र अभिन्यास को? यहां देखिएगा विपणीय घटक नहीं करेंगे, औसत लागत उत्पाद कोई मतलब ही नहीं है, विज्ञापन में बचत, अब विज्ञापन में छापो मत छापो उससे मतलब नहीं है। संयंत्र अभिन्यास को प्रभावित करता है, ठीक है। यहां देखो संयंत्र की स्थिति करेगी, क्या करेगी? संयंत्र की स्थिति करेगी, क्योंकि सूती वस्त्र कहां बन सकता है? मुंबई में, गर्म इलाके में तो बनेगा नहीं। तो यहां पर संयंत्र कहां लगाया जा रहा है, ठीक है, कहां पर चल रहा है, ये स्थिति निर्भर यहां पर करेगी, बिल्कुल प्रभावित यही करेगी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कुकर बनाने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास है। जो कुकर बनाना है उसके लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास कौन सा होगा? रेखा, क्रियात्मक, स्तर या फिर मिश्रित। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? तो कुकर बनाने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास है रेखीय, कौन सा? रेखा हो जाएगा यहां पर राइट। आगे बढ़ते हैं, दे रखा है बस बनाने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास है। बस बनाने, कुकर बनाने के लिए तो रेखा हो गया, ध्यान रखना। आप पूछ रहा है बस बनाने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास है कौन सा है? क्रियात्मक, रेखा, मिश्रित, इनमें से कोई नहीं। तो बस बनाने के लिए उपयुक्त संयंत्र कौन सा होगा? इसका क्रियात्मक हो जाएगा राइट। किसका होगा? क्रियात्मक राइट होगा बस का। आगे बढ़ते हैं, कम मात्रा में उत्पादन करने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास है। कम मात्रा में, कम मात्रा में उत्पादन करने के लिए उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास कौन सा है? रेखा, क्रियात्मक, मिश्रित, इनमें से कोई नहीं। तो भाई कौन सा है? क्रियात्मक हो जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा होगा। कम मात्रा में उत्पादन करने के लिए संयंत्र उपयुक्त संयंत्र अभिन्यास कौन सा है? क्रियात्मक। अब देखेंगे व्यवसायिक इकाई का आकार। क्या व्यवसायिक इकाई के आधार पर क्वेश्चन पूछे बनेंगे? तो बात करते हैं कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला दे रखा है अनुकूलम फर्म वह है। अनुकूलम फर्म है क्या, यह आपको बताना है। देखो पहला दे रखा है इसमें न्यूनतम औसत लागत पर अधिकतम उत्पाद होता है, जिसमें व्यवसाय संचालन के व्यय बढ़ जाते हैं, जिसमें उत्पादन के साधन और प्रबंधन के मध्य समन्वय नहीं होता। यह रखा है इसमें माल की सुपुर्दगी समय पर होती है। तो यहां पर अनुकूलतम फर्म वह है, क्या है अनुकूलतम फर्म जो है वो है क्या? तो उसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जिसमें न्यूनतम औसत लागत पर अधिकतम उत्पाद होता है, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। अनुकूलतम फर्म क्या है? जिसमें न्यूनतम औसत लागत पर अधिकतम उत्पाद होता है, ये हमारी अनुकूलतम फर्म कहलाती है। आगे बढ़ते हैं, व्यवसायिक इकाई के अनुकूलतम, यहां पर छोटा करना पड़ेगा, क्वेश्चन लंबा है। देखिए व्यवसायिक इकाई के अनुकूलतम आकार में सामान्यतः कितने तत्वों का प्रभाव होता है? तो कितने तत्वों का प्रभाव होता है आपको बताना है। दो, तीन, चार, पांच, छह, तो कितना हो जाएगा भाई? पांच का होता है। कितने? पांच तत्वों का प्रभाव होता है। आगे देखते हैं, अनुकूलतम इकाई में कौन सी विशेषता नहीं होती? जो अनुकूलतम इकाई है उसमें कौन सी विशेषता नहीं होती आपसे पूछ रखा है। औसत लागत मूल्य, औसत लागत न्यूनतम होती है, कुल उत्पादन अधिकतम होता है, उत्पाद उत्पत्ति के विभिन्न घटकों में आदर्श समन्वय होता है, संसाधनों की बर्बादी रुक जाती है। तो यहां पर बताना है अनुकूलतम इकाइयों में कौन सा विशेषता नहीं होती है। तो कौन सा विशेषता नहीं होती है भाई, आंसर दीजिएगा।
तो अनुकूलतम इकाई में कौन सी विशेषता नहीं होती है? तो वो होती है कुल उत्पादन अधिक होता है। कैसा? कुल उत्पादन एक होता है, ये बिल्कुल नहीं होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है प्रतिनिधि फर्म का अवधारणा का प्रतिपादक किया किसने किया था, ये आपको बताना है। देखा है प्रतिनिधि फर्म की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? मार्शल ने, पीगू ने, रॉबिन्स ने, या फिर हो जाता है किन्स ने। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? तो किसने किया था भाई? तो ये अपने किया था मार्शल जी ने। किसने? मार्शल जी ने किया था प्रतिनिधि फर्म की अवधारणा का प्रतिपादन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अब देखेंगे यहाँ पर व्यवसायिक संयोजन से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को यहाँ पर मिलने वाले हैं। क्वेश्चन फर्स्ट कह रहा है तुम्हारा दो या दो से अधिक व्यवसायिक इकाइयों का ऐसा औपचारिक अथवा अनौपचारिक एकीकरण जो सामान्य हितों की रक्षा एवं संवर्धन के लिए किया जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है आपको बताना है। बिल्कुल क्या कहलाता है आपको बताना है। दो या दो से अधिक व्यावसायिक इकाइयों का ऐसा औपचारिक अनौपचारिक एकीकरण जो सामान्य हितों की रक्षा एवं संवर्धन के लिए किया जाता है उसे क्या कहते हैं? संयोजन कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? संयोजन कहते हैं। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। व्यवसायिक संयोजन का प्रमुख उद्देश्य होता है अधिक लाभ कमाना, देखा है गलाकट प्रसिद्ध प्रतिस्पर्धा में टिके रहना, तेजी मंदी में सुरक्षा, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? यहां पर हो जाएगा व्यवसायिक संयोजन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो वो हो जाएगा गलाकट प्रतिस्पर्धा में टिके रहना। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। व्यवसायिक संयोजन का उद्देश्य है। अब व्यवसायिक संयोजन का उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। बड़े पैमाने पर लाभ प्राप्त करना, लागत में कमी लाना, गलाकट प्रतिस्पर्धा पर प्रति नियंत्रण करना, या फिर उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? तो व्यवसायिक संयोजन के उद्देश्य हैं, कौन कौन से उद्देश्य हैं भाई? उपयुक्त सभी हो जाएंगे। बड़े पैमाने पर लाभ प्राप्त करना, लागत में कमी लाना, गलाकाट प्रतिस्पर्धा पर नियंत्रण करना। तो right answer option number D हो जाएगा। यहां बढ़ते हैं। व्यवसायिक संयोजन का सर्जन, व्यवसायिक संयोजन का सर्जन निम्नलिखित में से कौन सा लाभ प्राप्त करने के लिए किया जाता है? तो व्यवसायिक संयोजन का सर्जन निम्नलिखित में से कौन सा लाभ प्राप्त करने के लिए किया जाता है? पहला दे रखा है तुम्हारा अनुपयोगी प्रतिस्पर्धा को लौटा टालना या बड़े पैमाने के व्यवसाय के बचतें प्राप्त करना। फिर देखा है व्यवसायिक इकाई के संयुक्त होने एवं अधिकार स्थापित करने में सक्षम होना, या देखा है उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? तो देखा है व्यवसायिक संयोजन का सर्जन निम्नलिखित में से कौन सा लाभ प्राप्त करने के लिए किया जाता है? तो यहां पर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अनुपयोग प्रतिस्पर्धा को लौटाना भी हो जाएगा, बड़े पैमाने पर व्यवसायिक में बचतें प्राप्त करना भी हो जाएगा, व्यवसायिक इकाई को संयुक्त होने पर एकाधिकार स्थापित करने में सक्षम करना भी हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, समतल संयोजन का पर्यायवाची नहीं है। समतल संयोजन का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा नहीं है? इकाई संयोजन, क्षैतिज संयोजन, विकर्णीय संयोजन या फिर समांतर संयोजन। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो वह हो जाएगा जो विकर्णीय संयोजन है वो इसका पर्यायवाची नहीं हो जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। समतल संयोजन के पर्यायवाची इकाई संयोजन भी होते हैं, क्षैतिज संयोजन भी होते हैं, समांतर संयोजन भी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, रखा है तुम्हारा समतल संयोजन का प्रमुख उद्देश्य होता है। जो समतल संयोजन होता है उसका प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? अधिक लाभ कमाना, अधिक उत्पादन करना, अनुपयोगी प्रतिस्पर्धा का अंत करना, व्यवसाय के क्षेत्र का विस्तार करना। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो देखा है समतल समतल संयोजन का प्रमुख उद्देश्य जो होता है वो होता है अनुपयोगी प्रतिस्पर्धा का अंत करना। क्या? अनुपयोगी प्रतिस्पर्धा का अंत करना। देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन रखा है, भारतीय जूट मिल्स संघ उदाहरण है। भारतीय जूट मिल्स संघ उदाहरण किसका है आपको बताना है। क्षैतिज संयोजन का, चक्रीय संयोजन का, पार्श्व संयोजन का या फिर विकर्णीय संयोजन का। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो भारतीय जूट मिल्स संघ जो हो जाता है वो अपना हो जाता है किसका? क्षैतिज संयोजन का रहने वाला है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा इसको देखिएगा। क्वेश्चन अपना कह रहा है यदि सीमेंट का उत्पादन करने वाली तीन कंपनियां संयोजित होती हैं तो यह निम्नलिखित में से किस संयोजन का उदाहरण है? यदि सीमेंट का उत्पादन करने वाली तीन कंपनियां संयोजित होती हैं तो यह निम्नलिखित में से किस संयोजन का उदाहरण है? समतल संयोजन, वृत्तीय संयोजन, लंबवत संयोजन या फिर पार्श्विक संयोजन। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? कौन से संयोजन पर आधारित है? बिल्कुल, तो वो अपना क्या हो जाएगा? समतल संयोजन हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Associate associated cement company ACC. अच्छा एसीसी देखो यहां पर भी आ गया। एसोसिएटेड सीमेंट कंपनी एसीसी उदाहरण है किसका है? समतल संयोजन का, लंबवत संयोजन का, विकर्णीय संयोजन का या फिर पार्श्विक संयोजन का। तो ये किसका उदाहरण है ये आपको बताना है। तो ये किसका हो जाएगा भाई? समतल संयोजन का उदाहरण ही है, ये भी समतल संयोजन का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं। जब चार निजी मिलें, मतलब मतलब यहां पर क्या है, तीन सम, तो यहां पर जो एसीसी है वो तीन कंपनियां सम्मिलित हैं। एसोसिएटेड सीमेंट कंपनी, ये तीन कंपनियां सम्मिलित है इसमें, इसलिए समतल संयोजन कहेंगे इसे, ठीक है। बात करते हैं जब चार चीन मिलें संयोजित होती हैं तो यह निम्नलिखित में से किस संयोजन का उदाहरण है? जब चार कंपनियां या चार मीलें सम्मिलित होती हैं तो किसे बताना है, तो किस किस संयोजन का उदाहरण हो जाएंगी? आंसर दीजिएगा भाई।
तो ये भी किसमें होंगी? ये भी समतल संयोजन में आ जाएंगी, लंबवत सॉरी ये भी समतल संयोजन में आ जाएंगी। किसमें? समतल संयोजन में हो जाएंगे। चार मीलें होंगी तब भी समतल संयोजन के अंतर्गत आ जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? रखा है एक ही उद्योग की क्रमागत अवस्थाओं में कार्यरत संस्थाओं का संयोजन कहलाता है। एक ही उद्योग की क्रमागत अवस्थाओं में कार्यरत संस्थाओं का संयोजन कहलाता है, क्या कहलाता है? समतल संयोजन, लंबवत संयोजन, विकेंद्रीकृत पार्श्वीय संयोजन या फिर केंद्रीकृत पार्श्वीय संयोजन। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो इसे क्या कहेंगे? लंबवत संयोजन कहेंगे। एक ही उद्योग की क्रमागत अवस्थाओं में कार्यरत संयोजन का, कार्मिक संस्थाओं का संयोजन क्या कहलाता है? लंबवत संयोजन कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखा है जब एक सीमेंट कंपनी, एक इस्पात कंपनी एवं एक रसायन कंपनी संयोजित होती हैं तो ऐसे संयोजन को कहते हैं। तो ऐसे संयोजन को क्या करते हैं? तीन अलग अलग कंपनियां, अलग अलग प्रकार की कंपनियां हैं, ठीक है, अलग अलग प्रोडक्ट बना रही हैं, तो इसके संयोजन को क्या कहेंगे? ये आपसे पूछ रखा है। समतल संयोजन, लंबवत संयोजन, चक्रीय तथा वृत्तीय संयोजन या फिर विकर्णीय संयोजन। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? जब एक सीमेंट कंपनी, एक इस्पात कंपनी और एक रसायन कंपनी संयोजित होती है तो इस संयोजन को क्या कहेंगे? चक्रीय तथा वृत्तीय संयोजन कहेंगे। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जब अलग अलग वस्तुओं का निर्माण करने वाली विभिन्न कंपनियां आपस में मिली मिल जाती हैं तो ऐसे संयोजन को क्या कहते हैं? अब यहां पर कह रहा है जब अलग अलग वस्तुओं का निर्माण करने वाली विभिन्न कंपनियां यहां पर मिल जाती हैं तो क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। जैसे टाटा कह सकते हैं, तो ये कैसी होगी? पार्श्व संयोजन हो जाएगा। कौन सा? पार्श्व संयोजन हो जाएगा। ठीक है, जब बहुत सारी अलग अलग वस्तुओं का निर्माण करें और इकट्ठा हो जाएं, ठीक है, इकाई बनाएं, तो क्या होगी? विभिन्न आपस विभिन्न इकाइयां आपस में मिलकर, तो ऐसे संयोजन को कहेंगे हम पार्श्व संयोजन। आगे बढ़ते हैं। मुख्य औद्योगिक इकाई के साथ संबंधित इकाइयों को मिलाने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं आपको बताना है। मुख्य औद्योगिक इकाई के साथ संबंधित इकाइयों को मिलाने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? विकेंद्रीकृत पार्श्व संयोजन, केंद्रीकृत पार्श्व संयोजन, समतल संयोजन या फिर लंबवत संयोजन। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? मुख्य औद्योगिक इकाई के साथ संबंधित इकाइयों को मिलाने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? उसे कहते हैं केंद्रित पार्श्व संयोजन। क्या? केंद्रीकृत पार्श्व संयोजन कहते हैं। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपना क्या रहने वाला है? यहां देखा है जब विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन करने वाली इकाइयों का एक ही स्वामित्व एवं नियंत्रण के अंतर्गत एकीकृत किया जाता है तो यह कहलाता है, आपको बताना है क्या कहलाएगा।
जब विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन करने वाली इकाइयों का एक ही स्वामित्व, एक नियंत्रण एवं एक नियंत्रण के अंतर्गत एकीकृत किया जाता है तो ऐसे को क्या कहेंगे? चक्रीय संयोजन कहेंगे। इससे पहले देखा था हमने टाटा के लिए, ठीक है, चक्रीय संयोजन कहेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? एसीसी देखा था ना हमने, बिल्कुल। यहां देखा है चक्रीय संयोजन का आशय है। चक्रीय संयोजन से क्या आशय है आपको बताना है। एक प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन करने वाली संस्था का संयोजन, विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन करने वाली संस्थाओं का संयोजन, किसी संस्था के समान वर्ग में वर्ग के श्रमिकों का संयोजन, या फिर किसी वस्तु विशेष के उपभोक्ताओं का संयोजन। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विभिन्न प्रकार की वस्तुओं के उत्पादन वाले उस उत्पादन करने वाली संस्थाओं का संयोजन, जिसे कहते हैं चक्रीय संयोजन का आशय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अपना, भारत में भारत में बिड़ला समूह किस प्रकार के संयोजन का उदाहरण है? भारत में जो बिड़ला समूह है वो किस प्रकार के संयोजन का उदाहरण है आपको बताना है। चक्रीय अथवा वृत्तीय संयोजन, समतल संयोजन, लंबवत संयोजन और विकर्णीय संयोजन। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? भारत में बिड़ला समूह किस प्रकार के संयोजन का उदाहरण है? तो वो कैसा है? विकर्णीय संयोजन का उदाहरण हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, याद रखा है मुख्य उत्पादन में लगी इकाई के साथ आवश्यक सहायक सेवा प्रदान करने वाली इकाई का संयोजन कहलाता है। मुख्य उत्पादन में लगी लगी इकाई, मुख्य उत्पादन ध्यान रखना, मुख्य उत्पादन में लगी इकाई के साथ आवश्यक सहायक सेवा प्रदान करने वाली इकाइयों का संयोजन कहलाता है। क्या कहलाता है? समलंब संयोजन, लंबवत संयोजन, चक्रीय संयोजन या फिर विकर्णीय संयोजन। तो इसे क्या कहते हैं भाई? इसे कहते हैं विकर्णीय संयोजन। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स किसका स्वरूप है? चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है वो किसका स्वरूप है आपको बताना है। परिषद, सिंडिकेट, संधा संधान या फिर हो जाता है संघनन। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? चैम्बर ऑफ कॉमर्स किसका स्वरूप है? चैम्बर ऑफ कॉमर्स किसका स्वरूप है? तो ये हो जाता है परिषद का स्वरूप। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अब देखेंगे यहां पर विवेकीकरण के बारे में। विवेकीकरण से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखा है, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात रेटियोन लेसन्स देखा है तुम्हारा, रेटियोना लेसन्स है ना, रेटियोना लाइसेंस, लाइसन है, ठीक है। रेटियोना लेसन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया बताना है यहां पर।
किसने किया था? वॉल्टर रोथेना ने, एफ डब्ल्यू टेलर ने, या फिर हो जाता है पीटर एफ ड्रेकर ने, या फिर हो जाता है हेनरी फेयोल ने। तो किसने किया था भाई? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा वॉल्टर वॉल्टर रोथेना ने। किसने? वॉल्टर रोथेना ने किया था, ठीक है। आर से आर याद कर लेना, क्या करना है भाई, यहां पर आपको आर मिल जाएगा, ठीक है, और यहां पर भी आपको रा मिल जाएगा, तो इस प्रकार से याद कर लीजिएगा, ठीक है, बनता है एग्जाम में तब। आगे बढ़ते हैं, विवेकीकरण से अभिप्राय है। विवेकीकरण से क्या अभिप्राय आपको बताना है? वैज्ञानिक प्रबंध, या फिर पुरानी मशीनों को नई मशीनों द्वारा प्रतिस्थापित करना, उत्पादन और वितरण में सर्वाधिक प्रभावशाली पद्धति का उपयोग, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो यहां देखा है विवेकीकरण से अभिप्राय है क्या है, तो वो जाता है उत्पादन और वितरण में सर्वाधिक प्रभावशाली पद्धति का उपयोग। कौन सा? उत्पादन उत्पादन एवं विवरण में वितरण में सर्वाधिक प्रणाली प्रभावशाली पद्धति का उपयोग, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा किसी संकुशल इकाई को कुशल इकाई में कुशल इकाई के साथ संयोजित करना कहलाता है। किसी अकुशल इकाई को कुशल इकाई के साथ संयोजित करना कहलाता है, क्या कहलाता है? व्यावसायिक व्यवसायिक संयोजन, विवेकीकरण, संविलयन, एकीकरण। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? इसे कहेंगे भाई विवेकीकरण कहते हैं। किसी अकुशल इकाई को कुशल इकाई के साथ संयोजित करना क्या कहलाता है? विवेकीकरण कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपना क्या रहने वाला है? क्वेश्चन कह रहा है उद्योग में उद्योग में सचेतन रूप से अव्यय तथा सकुशलता को समाप्त करने का प्रयास कहलाता है। क्या कहलाता है? विवेकीकरण, वैज्ञानिक प्रबंध, विशिष्टीकरण, या फिर प्रमा देखा है तुम्हारा प्रमापीकरण। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? देखिएगा, उद्योग के सचेतन रूप से अपव्यय तथा कुशलता को प्राप्त करने का प्रयास कहलाता है, वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है अपना विवेकीकरण कहलाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट रखा है विवेकीकरण का उद्देश्य है। विवेकीकरण का उद्देश्य क्या है आपको बताना है। पहला दे रखा है अपना अनावश्यक माध्यमों को दूर करना, ग्राहकों को कम मूल्यों पर वस्तुएं उत्पादन उपलब्ध कराना, या फिर मशीनी पुरानी मशीनों के स्थान पर आधुनिक मशीनों को प्रयोग करना। फिर देखा है उपयुक्त सभी। तो विवेकीकरण का उद्देश्य क्या होता है? विवेकीकरण का उद्देश्य होता है अनावश्यक माध्यमों को दूर करना, बिल्कुल सही। सहायक ग्राहकों के कम मूल्य पर वस्तुएं उपलब्ध कराना भी हो जाएगा, और पुरानी मशीनों के स्थान पर आधुनिक मशीनों का प्रयोग भी हो जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विवेकीकरण से संबंधित है। विवेकीकरण से क्या संबंधित है आपको बताना है। विशिष्टीकरण, प्रमाणी प्रमापीकरण, आधुनिकीकरण, या फिर उपयुक्त सभी। तो विवेकीकरण से संबंधित है? कौन सा संबंधित है आपको बताना है। बिल्कुल, तो क्या हो जाएगा? विवेकीकरण संबंध हो जाएगा, विशिष्टीकरण भी होगा, आधुनिकीकरण भी होगा और परिमापीकरण भी हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन दे रखा है, विवेकीकरण प्रक्रिया के तीन चरण हैं। विवेकीकरण प्रक्रिया के तीन चरण कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। नियोजन, विकास, पुनर्संगठन। देखा है नियोजन, पुनर्संगठन, विकास। फिर देखा है विकास, पुनर्संगठन, नियोजन, या पुनर्संगठन संयोजन, पुनर्संगठन, नियोजन और विकास। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? तो वो हो जाएगा नियोजन, पुनर्संगठन और विकास। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। सीरीज याद कर लीजिएगा, पहले नियोजन, फिर पुनर्संगठन, फिर विकास। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा सेकंड पार्ट भी क्या हो जाता है, वो हो जाता है खत्म। हमारा मानना है कि आपने बहुत अच्छे प्रकार से वीडियो को देखा होगा। ठीक है, अगर आपने शुरू से लास्ट तक बहुत अच्छे प्रकार से देखा होगा और आपने कुछ पढ़ा भी होगा थ्योरी में या नहीं भी पढ़ा होगा तब भी आपको बहुत अच्छे प्रकार से मैंने समझाया है। ठीक है, सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, अच्छे प्रकार से पढ़ना है, दो से तीन बार वीडियो को देखोगे तो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। ठीक है, तो लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, और भाई वीडियो को एक बार शेयर कर देना है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।